हाय फ्रेंड्स, मैं शिव सर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel gain knowledge technical में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर के आया हूं Trade Fitter and welder के लिए। यह हमारा कॉम्बिनेशन क्लास है, कंबाइन क्लास चला रहे हैं। इसमें मैं कुल आपको 10 क्वेश्चन बताऊंगा। 10 क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। इन क्वेश्चन का आप बढ़िया से रिवीजन करें ताकि आप आगामी जो होने वाली है CBT एग्ज़ाम उसकी प्रिपरेशन करके आप अपना परफॉर्मेंस अच्छा से दे सकें। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अपने टॉपिक पर आते हैं। टॉपिक पे आने से पहले मैं एक बार फिर से आप लोगों को आग्रह करता हूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और अपना सुझाव भी दें कि हम वीडियो में क्या जो है, जो वीडियो बना रहे हैं उसमें क्या त्रुटियां हैं, उसमें क्या सुधार की गुंजाइश है, आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं ताकि हम आपके लिए बेहतर से बेहतर जो है कर सकें। तो फ्रेंड्स, अपने टॉपिक पे आते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। पहला क्वेश्चन है हमारा कि what is the name of chisel used for cutting hot metals in blacksmith work. कह रहा है कि वह कौन सा चीजल है जिसका उपयोग ब्लैक स्मिथी में गर्म जॉब को काटने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि चीजल दो प्रकार के होते हैं, एक हमारा कोल्ड चीजल होता है, दूसरा हमारा होता है हॉट चीजल। तो गर्म जॉब को काटने के लिए हम लोग हॉट चीजल का उपयोग करते हैं। इसका सही और करेक्ट आंसर हमारा है हॉट चीजल, जो मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ, हॉट चीजल। फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। प्रश्न है कि which head is used and set to any required angle in the combination set. Combination set अगर आप लोग देखे होंगे पिक्चर में आपको फिर से दिखा देता हूं एक बार। ये हमारा कॉम्बिनेशन सेट है। इसमें कह रहा है कि वो कौन सा हेड है जिसका उपयोग हम किसी भी एंगल में सेट करने के लिए करते हैं। आपके ऑप्शन देखिए हैं, ए स्क्वायर हेड, बी है प्रोटेक्टर हेड, सी है सेंटर हेड, डी है रूल। तो यहाँ पे पिक्चर में आप देख लीजिए, लेफ्ट साइड से देखते हैं तो हमारा स्पिरिट लेवल लगा है, उसके बाद प्रोटेक्टर हेड है, फिर सेंटर हेड है, नीचे की ओर देखते हैं तो रूल है, उसके बाद जो हमारा स्क्वायर हेड है। तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर हमारा जो बी है प्रोटेक्टर हेड, इसका उपयोग हम किसी भी एंगल में सेट करने के लिए करते हैं। तो मेरा बी जो है करेक्ट और सही आंसर है, इसलिए हम अपने करेक्ट और सही आंसर पे टिक लगा लेते हैं। तो मेरा जो ऑप्शन है वो हम ऑप्शन बी को लगा लिए टिक। चलते हैं फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि choose the correct formula to find the diameter of job D in millimetre if the cutting speed V in metre प्रति minute and the revolution per minute N are given. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ कह रहा है कि आपको डायमीटर निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला आपको यूज करना होगा। ऑप्शन नंबर हमारा ए दिया है D equal to one thousand into V by pi N, B हमारा D equal to pi into N by one thousand divide by one thousand into V, C है हमारा D equal to one thousand into pi by V into N, D हमारा ऑप्शन है one thousand into N divide by pi into V. तो चार ऑप्शन है। मैं आपको प्रीवियस क्लास में लेके जाना चाहता हूँ, आपको फार्मूला याद होगा कि कटिंग स्पीड बराबर क्या होता है। जैसा कि आप जानते हैं कि C S cutting speed equal to होता है पाई डी और एन बाय वन थाउजेंड, ये हमारा कटिंग स्पीड बराबर होता है। तो जैसा कि जब आप डी निकालिएगा तो डी निकालिएगा इधर तो डी बराबर क्या होगा, यहाँ सी एस, सी एस मतलब कटिंग स्पीड जिसको यहाँ भी से डिनोट किया गया है, तो भी आपका वन थाउजेंड इंटू भी बटे पाई एन, जो मेरा करेक्ट और सही आंसर है वो मेरा ये हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट और सही आंसर है जिसे मैं टिक मार लेता हूँ। तो one thousand into V by pi into N. चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है। अगला प्रश्न है कि which range of cutting speed is set for turning a mild steel using high speed steel tool. कह रहा है कि माइल्ड स्टील के टर्निंग करनी है जिसमें हम टूल यूज कर रहे हैं हाई स्पीड स्टील का, तो कह रहा है कि हम जो टर्निंग का स्पीड रखेंगे वो हम कितना रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारा 15 से 20 मीटर प्रति मिनट, बी है मेरा 35 से 50 मीटर प्रति मिनट, सी है मेरा 50 से 80 मीटर प्रति मिनट, और यहाँ पे जो सी लिखा गया है वो एक्चुअली डी है, तो ये है हमारा 70 से 100 मीटर प्रति मिनट। तो देखिए हम यहाँ माइल्ड स्टील की टर्निंग कर रहे हैं और यूज कर रहे हैं हम हाई स्पीड स्टील टूल, तो यहाँ पे हमारा जो है सही रेंज होगा 35 से 50 मीटर प्रति मिनट, इसी रेंज से हम टर्निंग करेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी मेरा सही और करेक्ट आंसर है जिसे मैं लगा लिया। चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है। अगला प्रश्न है कि identify the type of riveted joint. आपको देखिए आपके स्क्रीन पर एक रिवेटेड जॉइंट दिखाई दे रहा है, तो ये कौन सा रिवेटेड जॉइंट है? ये है हमारा यहाँ पे लैप जॉइंट हो गया है जो गलत है, यहाँ लैप होगा, L A P joint, lap joint. उसके बाद बी है मेरा single strap butt joint, C है double strap butt joint, D है मेरा डबल रिवेटेड लैप जॉइंट। तो इसका करेक्ट और सही आंसर होगा फ्रेंड्स हमारा C double strap butt joint. ये मेरा करेक्ट और सही आंसर है जिसे मैं टिक लगा लेता हूं। तो सी मेरा सही और करेक्ट आंसर है, तो ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है। प्रश्न है कि which one of the following is permanent fastening. अब देखिए फास्टनिंग से क्वेश्चन आया है, कह रहा है कि वो कौन सा है परमानेंट फास्टनिंग का उदाहरण है। ए है हमारा स्क्रू फास्टनिंग, बी है fastening with bolt and nut, C है ब्रेजिंग, डी है वेल्डिंग। तो फ्रेंड्स फास्टनिंग के लिए हम लोग देखिए फास्टनिंग चैप्टर में जब जाते हैं तो फास्टनिंग हमारा तीन प्रकार का होता है। एक होता है हमारा टेम्पोररी फास्टनिंग, दूसरा होता है सेमी परमानेंट और तीसरा हमारा होता है परमानेंट। तो यहाँ परमानेंट पूछा है तो परमानेंट का आपका उदाहरण है डी वेल्डिंग। वेल्डिंग हमारा जो है परमानेंट फास्टनिंग है, इसलिए हम टिक मार लेते हैं डी पे। तो डी वेल्डिंग हमारा परमानेंट फास्टनिंग है। ये मेरा करेक्ट और सही आंसर है। चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है। अगला प्रश्न है कि in heat treatment process annealing is done to. कह रहा है कि हीट ट्रीटमेंट जो प्रोसेस है उसमें एनीलिंग हम किस लिए करते हैं। तो देखिए एनीलिंग भी जो है हीट ट्रीटमेंट का ही एक प्रोसेस है। एनीलिंग करने का हमारा मकसद होता है कि जब हम किसी भी टूल का हार्डनिंग करते हैं तो उसमें हार्डनेस आता है और ब्रिटलनेस का गुण आता है। तो वो हार्डनेस जो हमारा स्ट्रेस बनता है, स्ट्रेस को कम करने के लिए, अर्थात इसमें हम इंक्रीज द सॉफ्टनेस, सॉफ्टनेस को बढ़ाने के लिए हम एनीलिंग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट और सही आंसर है, जिसे मैं टिक लगा लेता हूं बी, बी मेरा करेक्ट और सही आंसर है। फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है। अगला प्रश्न है कि एक gap between two sheets was noticed after riveting. कहा गया this defect is cause due to, कहा गया कि एक गैप जो है देखा गया दो सीट्स के बीच में रिवेटिंग करने के बाद, तो उसमें ये नोटिस किया गया कि ये किस कारण से हुआ है। ऑप्शन हमारा ए है कि short a rivet length, B है ओवर साइज ड्रिल होल, सी है improper use of rivet set, D है the rivet being too long.
तो इसका करेक्ट और सही कारण क्या है? इसका करेक्ट और सही कारण है ऑप्शन नंबर सी हमारा improper use of rivet set. मतलब जो रिवेट हमारा यूज किया गया वो ठीक ढंग से यूज नहीं किया गया है, प्रॉपर ढंग से नहीं किया गया है, इसलिए इसका सही और करेक्ट आंसर सी है, जिसे मैं टिक लगा लेता हूं। सी मेरा करेक्ट आंसर है। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न है कि what effective change will occur to tool geometry if the cutting tool is set below the centre height on lathe. कह रहा है कि अगर लेथ में हम कटिंग टूल को अगर हम कम हाइट में बांधते हैं तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आपका ऑप्शन जो है चार ऑप्शन है, A front clearance angle increase, B है front clearance angle decrease, C है front clearance angle remain same, D है front clearance angle become zero. तो देखिए इसमें क्या होगा कि जब हम कम हाइट पे बांधेंगे, सेंटर हाइट से अगर हम बिलो रखेंगे तो क्या होगा कि मेरा फ्रंट क्लियरेंस एंगल बढ़ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर मेरा ए करेक्ट और सही आंसर है, जिसे मैं टिक लगा लेता हूं ए। चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है। अगला प्रश्न है कि after hardening process the metal becomes more hardened and also will become more. कहा, कहा है इस प्रश्न में कहा गया है कि अगर हम किसी भी टूल को हार्ड करते हैं तो उसमें हार्डनिंग आता है मेटल में, इसके साथ साथ और क्या उसमें गुण आएगा। तो देखिए जब किसी मेटल को जब हम हार्ड करेंगे तो उसमें ब्रिटलनेस का भी गुण आता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए मेरा जो ब्रिटल है ये करेक्ट और सही आंसर है, जिसे मैं टिक लगा लेता हूं ए। चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न है कि after threading a hole by tape it was found that the crest of thread was not found throughout, which one of the following reason would have caused for this defect. कह रहा है प्रश्न कि जब एक टेप के द्वारा थ्रेड काटा गया तो पाया गया कि थ्रेड जो कट रहा है वो थ्रो आउट हो जा रहा है, तो इसका क्या कारण हो सकता है? तो इसका कारण है आपका कि देखिए hole size slightly more than that tap drill size, मतलब होल का जो साइज है वो हमारे टेप के साइज से बड़ा है, इसलिए हम उसमें थ्रेड में क्रेस्ट जो है बना ही नहीं पा रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो मेरा डी है वो सही और करेक्ट आंसर है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी को लगा लेते हैं। डी मेरा करेक्ट और सही आंसर है। चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। आपके स्क्रीन पर 21 क्वेश्चन, मतलब कुल 10 क्वेश्चन जो है मैंने सॉल्व कर दिया है। इसमें इन प्रश्नों को सॉल्व करने के बाद आप लोगों से आशा करता हूं कि अगर मान लीजिए कि इसमें कुछ त्रुटियां हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही।